राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय हो श्री विष्णु भगवान की जय, जय हो माता लक्ष्मी की जय। हमने अब तक ज्येष्ठ मास के पांच अध्याय सुने। आज हम ज्येष्ठ मास का छठा अध्याय, छठे दिन की पुण्य फल देने वाली कथा और श्री हरि की प्रिया तुलसी महारानी जी की आरती सुनेंगे। आइए सबसे पहले हम ज्येष्ठ मास का छठा अध्याय सुनते हैं। पिछले अध्याय में महादेव जी माता पार्वती जी को रंभा व्रत का पूरा विधान बताते हैं। इस अध्याय में हम रंभा व्रत का महात्म्य सुनेंगे। माता पार्वती जी महादेव जी से पूछने लगी कि हे देव, यह रंभा व्रत करने से क्या फल मिलता है? त्रेता युग में इस व्रत को सबसे पहले किसने किया और उसे इस व्रत का क्या फल मिला? कृपया करके आप हमें विस्तार से सुनाइए, मैं सुनना चाहती हूँ। तब महादेव जी माता पार्वती जी से बोले कि हे कल्याणी, त्रेता युग में दुर्जटी नाम का एक ब्राह्मण था। वह ब्राह्मण वेद वेदांग का ज्ञाता था। पुराणों को जानने वाला वह ब्राह्मण बहुत धनी था। वह अपनी पत्नी माता पिता के साथ रहता था। उस ब्राह्मण को कोई कमी नहीं थी, लेकिन वह संतानहीन होने के कारण हमेशा दुखी रहता था। उसने संतान प्राप्ति के लिए अनेक यज्ञ, हवन, पूजा पाठ, व्रत, उपवास भी किए, लेकिन सब निष्फल रहा। तब एक दिन उसके व्रत और दान से उसे पुण्य फल मिला। उसे एक सुंदर सुशील कन्या पैदा हुई। वह कन्या इस तरह बढ़ने लगी जैसे शुक्ल पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है। ब्राह्मण की वह कन्या, जिसका नाम उसने गुणवती रखा, वह बहुत सुंदर थी। वह किसी देवलोकी अप्सरा की भांति सुंदर दिखाई देती थी। जब ब्राह्मण की कन्या विवाह लायक हुई तो ब्राह्मण सोच में पड़ गया कि मेरी इस सुंदर कन्या को किसके साथ ब्याह करूं, इसके समान तो मुझे कोई वर दिखाई ही नहीं देता। तब वह ब्राह्मण अपनी कन्या के लिए वर खोजने घर से निकला। एक गांव से दूसरे गांव, एक नगर से दूसरे नगर में वर ढूंढता रहा। फिर वह राजाओं के क्षेत्र में पहुंचा, लेकिन उस ब्राह्मण को अपनी कन्या के योग्य कोई राजा भी उचित नहीं लगा। तब वह ब्राह्मण ऋषि मुनियों के आश्रम में गया। तब वह एक कौशिक ऋषि के आश्रम में पहुंचा। उस ब्राह्मण को एक श्रेष्ठ ब्राह्मण दिखाई दिया जिसका नाम शिव शर्मा था। उसके माता पिता की पहले ही मृत्यु हो चुकी थी। वह आश्रम में रहकर ही पला बड़ा था। पूरे भूमंडल में उस शिव शर्मा के समान कोई दूसरा रूपवान नहीं दिखाई पड़ा। वह दूसरा कामदेव ही दिखाई पड़ रहा था। इसीलिए कौशिक ऋषि ने उसका नाम रूप राशि रखा था।
तब उस दुर्जटी ब्राह्मण ने कौशिक ऋषि को अपने आने का आशय बताया। तब सभी ऋषियों ने अनुमति दे दी। तो वह दुर्जटी ब्राह्मण शिव शर्मा को साथ लेकर अपने गांव, अपने घर में आ गया। फिर सभी बंधु बांधुओं को बुलाकर अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ कर दिया। अब शिव शर्मा ब्राह्मण घर जवाई बनकर ब्राह्मण के घर ही रहने लगा। इस तरह सुखपूर्वक उनका समय बीतने लगा। तब एक दिन काल से प्रेरित वह शिव शर्मा ब्राह्मण समिधा लेने वन में गया तो उसे एक अजगर ने निगल लिया। तब किसी ने भी यह कार्य होते हुए नहीं देखा। सूर्य देव भी अस्त हो चुके थे। जब रात्रि के बाद भी शिव शर्मा घर नहीं पहुंचा तो उसके सास ससुर स्त्री को बहुत चिंता हुई। तब दुर्जटी ब्राह्मण मशाल लेकर अपने सेवकों के साथ शिव शर्मा को ढूंढने वन में पहुंचा, लेकिन उन्हें उनका जवाई शिव शर्मा कहीं नहीं मिला। वे सब थक हार कर घर आ गए। दूसरे दिन सुबह फिर से शिव शर्मा ब्राह्मण उसे वन में खोजने निकला, लेकिन शिव शर्मा का कहीं भी अता पता नहीं चला। तब ब्राह्मण की पुत्री गुणवती अपने माता पिता के घर में ही शोकाकुल होकर रहने लगी। उसकी पुत्री नित्य प्रति देवता का पूजन करती थी। तब एक दिन नारद मुनि पृथ्वीलोक का भ्रमण करते करते वहां उस दुर्जटी ब्राह्मण के घर पहुंचे। तब ब्राह्मण की गुणवती पुत्री के दुख को देखकर नारद मुनि का हृदय पिघल गया। उन्होंने ब्राह्मण की पुत्री से कहा कि हे कल्याणी, तुम ज्येष्ठ मास में पवित्र रंभा व्रत करो। हे कल्याणी, तुम जीवन पर्यंत इस व्रत को करती रहना। इस व्रत के प्रभाव से तुम विष्णु भगवान को पति रूप में पाकर स्थायी पद को प्राप्त करोगी। नारद मुनि के कथना अनुसार ब्राह्मण की पुत्री गुणवती हर साल ज्येष्ठ मास में रंभा व्रत करने लगी, केले के पेड़ की पूजा करने लगी। पूरे जीवन काल में हर साल ज्येष्ठ मास में वह रंभा व्रत करती और ज्येष्ठ मास का स्नान करती। इस तरह समय बीत जाने पर जब वह वृद्धावस्था को प्राप्त हुई तो एक दिन उसकी मृत्यु हो गई। उसी समय एक देव विमान आया। वह दिव्य देह धारण करके देव विमान में बैठकर स्वर्ग चली गई। वह उस व्रत के पुण्य प्रताप से भगवान विष्णु की वल्लभा तुलसी हुई। भगवान विष्णु को तुलसी से अधिक कोई प्रिय नहीं। हे पार्वती, यह पूरा रंभा व्रत का महात्म्य मैंने तुम्हें सुनाया। स्कंद मुनि समस्त ऋषि मुनियों से बोले कि हे ऋषि मुनियों, इस रंभा व्रत को उसके बाद माता पार्वती ने किया तो वे शिवजी की प्राण प्रिय हुई। जब सभी ऋषि मुनियों ने रंभा व्रत का महात्म्य सुना तो उन्होंने स्कंद मुनि को फूलों की माला पहनाई, शॉल उड़ाया और उनका पूजन किया और उनकी पदक्षिणा करी। एक बार चंद्रपुर नगर में एक संत महात्मा जी की टोली प्रवचन दे रही थी। उस नगर के सभी लोग महात्मा जी के प्रवचन सुनने के लिए पहुंचे। तब उस नगर की एक शूद्र जाति की महिला संतो भी प्रवचन सुनने पहुंची। वहां पांडाल में सभी तरह के लोग बैठे थे, जिनमें अमीर गरीब सभी थे।
संतो क्योंकि शूद्र जाति की थी तो वह पांडाल में सबसे पीछे एक कोने में जाकर बैठ गई और महात्मा जी के प्रवचन सुनने लगी। महात्मा जी ने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी हैसियत के अनुसार जप, तप, दान, व्रत, उपवास करने चाहिए ताकि बुरे कर्मों को कम किया जा सके, क्योंकि सांसारिक प्राणी अपने जीवन में थोड़ा बहुत पाप कर्म तो करते ही हैं। कुछ लोग ज़्यादा करते हैं तो कुछ लोग कम करते हैं, लेकिन इन बुरे कर्मों से कोई अछूता नहीं रहता कि एक पीपा घी का यज्ञ में आहुति देने पर एक इंच बरसात होती है। प्रत्येक मनुष्य को चार काम स्वयं ही करने पड़ते हैं, उस काम को अन्य कोई नहीं कर सकता। जैसे पेट भरने के लिए खाना मनुष्य स्वयं ही खाएगा, अन्य से खाने को अगर वह कहे तो उसका पेट नहीं भरेगा। दूसरा विवाह वह भी इंसान खुद ही करता है, क्योंकि खुद के बदले किसी और को विवाह के लिए बैठाता है तो उसका विवाह थोड़ी होगा, विवाह तो उसका होगा जो फेरों में बैठेगा। तीसरा है व्रत, उपवास और दान पुण्य और प्रभु भक्ति, यह भी इंसान अगर खुद करेगा तो ही इसका फल मिलेगा। चौथा है मृत्यु, यह भी जिसकी मौत आएगी वही मरेगा, कोई दूसरा उसके बदले में नहीं मर सकता। संत इसी तरह के अच्छे अच्छी ज्ञानवर्धक बातें प्रवचन में सुना रहे थे। संत महात्मा ने आगे कहा कि यहाँ पांडाल में अनेक धनी लोग बैठे हैं, उन्हें अपने जीवन काल में एक यज्ञ जरूर करवाना चाहिए, क्योंकि यज्ञ करवाने से पितृ खुश होते हैं। पितृ खुश होते हैं तो उस व्यक्ति की संतति समृद्धि सब बढ़ने लग जाती है। उस व्यक्ति पर पितृलोक से उसके पितर फूलों की बरसात करते हैं। वहां पांडाल में बैठी गरीब संतों बड़े ही ध्यान से महात्मा जी के प्रवचन सुन रही थी। तब उसने मन ही मन सोचा कि मैं भी एक यज्ञ करूं, लेकिन मेरे पास तो धन ही नहीं है। तब जब प्रवचन खत्म हो गया, नगर के सभी लोग अपने अपने घरों में चले गए, लेकिन संतो पांडाल में अभी भी बैठी थी। तब संत महात्मा अपने शिष्यों के साथ पांडाल से बाहर जाने लगे तो उन्हें कोने में संतो बैठी हुई दिखाई दी। महात्मा जी खुद चलकर संतों के पास आए और बोले कि हे कल्याणी, शाम ढल गई है, रात्रि होने वाली है, प्रवचन समाप्त हो चुका है, तुम्हें भी घर जाना चाहिए। तब संतों महात्मा जी को प्रणाम करते हुए बोली कि महात्मा जी, आपने अभी प्रवचन में कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन काल में एक यज्ञ अवश्य करवाना चाहिए, लेकिन महात्मा जी मैं तो बहुत गरीब हूँ, मेरे पास तो धन ही नहीं।
फिर भला मेरे जैसे गरीब लोग कैसे यज्ञ कर सकते हैं? तब महात्मा जी मुस्कुराते हुए बोले कि हे पुत्री, तुम्हारे पास जो है तुम वही करो, तुम्हें उसी का पुण्य मिल जाएगा। हे पुत्री, तुम श्रम दान करो, तुम्हारा यह श्रम दान तुम्हें किसी यज्ञ जितना फल देगा। तब गरीब संतो बोले कि महात्मा जी, आप मुझे अच्छे से समझाइए ताकि मेरे समझ में आ सके। तब महात्मा जी मुस्कुराते हुए बोले कि हे पुत्री, श्रमदान का मतलब है तुम किसी आश्रम में जाकर अपनी सेवाएं दो, गायों की सेवा करो, तुम्हें यही यज्ञ जितना फल देगा। उसके बाद संतों ने महात्मा जी को प्रणाम किया और खुद की झोपड़ी पर आ गई। पूरी रात वह यही सोचती रही कि मुझे क्या करना चाहिए। तब उसे ध्यान आया कि उन्हीं के नगर में एक आश्रम है। उसने निश्चय किया कि मैं अब रोज आश्रम में जाकर अपनी सेवाएं दूंगी। दूसरे दिन वह आश्रम में पहुंची। उसने आश्रम के बाहर से देखा तो वहां बहुत से अमीर लोग आ और जा रहे थे, तो उसकी हिम्मत नहीं हुई आश्रम में जाने की। फिर वह मनी मन सोचने लगी कि मैं रात्रि में आकर पूरे आश्रम की साफ सफाई कर दूंगी। उसके बाद वह वापस घर आ गई। अर्धरात्रि में संतो चुपचाप आश्रम में गई। उसने पूरे आश्रम की साफ सफाई कर दी, सुंदर सुंदर मांडने मांड दिए, गाय भैंस के बाड़े की सफाई कर दी, गोबर पोटे उठा दिए, उपले बना दिए और सूखी लकड़ियों का एक जगह ढेर लगा दिया और वापस अपनी झोपड़ी में आ गई। दूसरे दिन आश्रम के गुरुजी ने उठकर देखा तो आश्रम में साफ सफाई हो रखी थी, सुंदर सुंदर मांडने मंडे हुए थे, गाय भैंस के बाड़े की भी सफाई हो रही थी, गोबर के उपले बने हुए थे, लकड़ियों का ढेर लगा हुआ था। गुरुजी ने आश्रम में सबसे पूछा कि यह सारा काम किसने और कब किया, लेकिन सभी आश्रम वासियों ने मना कर दिया। तब गुरुजी ने मन ही मन सोचा कि कोई भक्त तो होगा जो यह काम कर रहा है, मुझे देखना पड़ेगा। तब अर्धरात्रि को वापस से संतो आई और साफ सफाई करने लगी। दूसरे दिन फिर से गुरुजी ने आश्रम और बाड़े की साफ सफाई देखी तो गुरुजी ने निश्चय किया कि आज रात्रि को मैं खुद पता करूंगा कि यह काम कौन कर रहा है। तीसरी रात्रि को गुरुजी सोए ही नहीं, जागते रहे। लेकिन जैसे ही संतों के आने का समय हुआ, गुरुजी को गहरी नींद आ गई। चौथे दिन गुरुजी माला का जाप करने के लिए बैठ गए और सोचने लगे कि आज तो मैं सोऊंगा ही नहीं, आज तो मुझे जागकर देखना ही है कि यह कार्य कौन कर रहा है। कि तभी झाड़ू की आवाज सुनकर गुरुजी बाहर आए और संतों से बोले कि हे कल्याणी, तुम कौन हो और तुम क्यों अर्धरात्रि में यहाँ साफ सफाई करने आती हो? तब संतों ने गुरुजी को प्रणाम किया और बोली कि हे महाराज, मेरा नाम संतो है, मैं शूद्र जाति की विधवा महिला हूँ।
अगर मैं यहाँ दिन में आती तो कोई भी मुझे आश्रम में आने नहीं देता। महाराज, एक बार हमारे नगर में एक संत महात्मा जी प्रवचन दे रहे थे। वो अपने प्रवचन में कह रहे थे कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन काल में एक यज्ञ करना चाहिए ताकि पुण्य की प्राप्ति हो और दुखों का नाश हो। तब मैंने उन संत महात्मा से पूछा था कि मेरे पास तो धन ही नहीं है, मैं कैसे यज्ञ कर पाऊंगी? तो उन्होंने मुझे श्रमदान करने को कहा। अब मैं रोज अर्धरात्रि में आपके आश्रम में श्रमदान करने आती हूँ। तब आश्रम के गुरुजी ने संतों से कहा कि हे कल्याणी, तुम्हारे संत महात्मा ने प्रवचन में जो कुछ भी कहा वह सत्य कहा है, लेकिन हे कल्याणी, तुम रोज अर्धरात्रि में आश्रम में आओगी और नगर वासियों ने तुम्हें यहाँ रात्रि में आते हुए देख लिया तो तुम्हारी ही नहीं मेरी भी इज्जत धूमिल हो जाएगी। तब संतों बोले कि हे गुरुजी, अब मैं क्या करूं? धन मेरे पास है नहीं, श्रमदान मैं कर नहीं पाऊंगी, तो मुझे यज्ञ का फल कैसे मिलेगा? तो आश्रम के गुरुजी मुस्कुराते हुए बोले कि हे कल्याणी, तुम तो बड़ी ही भोली हो। तुम निस्वार्थ भाव से विष्णु भगवान की पूजा करो, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की दोनों एकादशी का उपवास करो, माघ मास का स्नान करो और व्रत करो। व्रत करने के बाद इनका उद्यापन कर दो और जो गुरु मंत्र मैं तुम्हें देता हूँ उसका सवा लाख बार जाप करो। जब तुम यह पूरा कर लोगी तो तुम्हें यज्ञ करवाने जितना फल मिल जाएगा। उसके बाद संतों ने गुरु मंत्र लिया और गुरुजी को प्रणाम करके घर आ गई। अब वह वही करने लगी जो आश्रम के गुरुजी ने कहा था। वह विष्णु भगवान का पूजन करने लगी, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एकादशी का उपवास करने लगी, माघ मास का स्नान करने लगी और गुरु मंत्र का जाप करने लगी। लगातार तीन साल तक उपवास करने के बाद उसने व्रत का उद्यापन कर दिया। नियत समय से पहले ही उसने सवा लाख गुरु मंत्र का जाप कर लिया। तब एक रात्रि को संतों मन ही मन सोचने लगी कि मैंने गुरु की बताई विधि से पूजा, व्रत व मंत्रों का जाप तो कर लिया, क्या मुझे यज्ञ करवाने जितना फल मिला? अब मैं इनका कैसे पता करूं? इस तरह कई दिन बीत गए। तब एक दिन की बात है, उस नगर के राजा का इकलौता पुत्र बीमार पड़ गया। सभी डॉक्टर, वेद, नीम, हकीम डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। तब एक मंत्री के कहने पर राजा ने काशी के एक महान पंडित को बुलाकर अपने बेटे की जन्मपत्री दिखाई और पूछा कि हे पंडित जी महाराज, मेरा पुत्र कब और कैसे ठीक होगा? काशी पंडित ने राजा के पुत्र की जन्मपत्री देखी। फिर कुछ देर सोच विचार करने के बाद कहा कि हे महाराज, अगर आपके या आपके परिवार में किसी ने व्रत, उपवास और दान पुण्य किए हों, छब्बीस एकादशी के व्रत किए हों, गरीबों को अन्न, वस्त्र, रुपया का दान दिया हो, ब्राह्मण की कन्याओं के फेरे पटकवाए हों, भागवत रामायण करवाई हो, नगर में कुएँ, तालाब, बावड़ी, धर्मशाला, अनाथ आश्रम खुलवाए हों, यज्ञ हवन किए हों, कार्तिक वैशाख माघ मास के स्नान किए हों, अगर इनमें से कोई भी एक कार्य किया हो और वह इसका पुण्य आपके पुत्र को सौंप दे तो इसकी उम्र लंबी हो सकती है। तब राजा ने कहा कि हे पंडित जी महाराज, मैं धन का लोभी मोह माया के जाल में ही फंसा रहा। मेरे और मेरे परिवार में से किसी ने भी इनमें से कोई कार्य नहीं किया। तब पंडित जी कुछ देर सोचने के बाद बोले कि हे महाराज, तब तो एक अंतिम उपाय है। अगर आपके नगर में किसी ने इनमें से कोई एक भी कार्य किया हो, अगर वह अपने किए हुए अच्छे कार्यों का पुण्यफल आपके पुत्र को संकल्प भर कर सौंप दे तो आपका पुत्र बच सकता है। तब राजा ने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि जिसने भी पंडित जी द्वारा बताए गए कार्यों में से एक भी कार्य किया हो, अगर वह अपना पुण्य मेरे मरते हुए पुत्र को सौंप दे और उससे अगर मेरा पुत्र स्वस्थ हो गया तो मैं उसे मुंह मांगा इनाम दूंगा। तब पूरी नगरी में कोई नहीं निकला। मात्र संतो ही एक ऐसी महिला थी जिसने पूरी श्रद्धा भाव से विष्णु भगवान की पूजा करी, एकादशी के उपवास करे। जब संतों ने राजा की मुनादी सुनी तो उसने मन ही मन सोचा कि मुझे महल में जाना चाहिए और अपने यज्ञ का पुण्य राजा के पुत्र को सौंप देना चाहिए। इससे मुझे मालूम भी चल जाएगा कि मुझे गुरु के बताए तरीके से पूजा और व्रत जाप करने से यज्ञ करवाने जितना फल मिला भी है या नहीं, और राजा के पुत्र की जान भी बच जाएगी और मेरी परीक्षा भी हो जाएगी। दूसरे दिन संतो सुबह जल्दी उठी, नहा धोकर पूजा करके नगर के राजा के महल में पहुंच गई। उसे देखकर पहरेदार उसे डांटने लगे कि अरे ओ भाग यहाँ से, तेरे महल में आने से महल अपवित्र हो जाएगा। तब संतों ने कहा कि अरे भाई, मैं तो अपने यज्ञ का पुण्य राजा के पुत्र को सौंपने आई हूँ। पहरेदारों ने कहा कि यहीं बैठ जा, अभी गांव में से और भी लोग आएंगे, तब सभी को एक साथ भीतर लेकर जाऊंगा। सुबह से दोपहर हो गई, गांव में से संतों के अलावा और कोई नहीं आया।
तब राज दरबार सजाया गया। राजा रानी मंत्री संतरी प्रजा के गणमान्य लोग एकत्रित हुए। संतों को राज दरबार में बुलाया गया। संतों को देखकर सभी पहरेदार, मंत्री, संतरी, प्रजा जन हंसने लगे कि यह शूद्र जाति की महिला ने क्या यज्ञ किया होगा। तब राजा रानी ने संतों से पूछा कि हे कल्याणी, तुमने कौन सा यज्ञ किया है? तब संतों हाथ जोड़कर बोली कि हे महाराज, मुझे मेरे गुरुजी ने जो भी करने को कहा मैंने वही किया। अगर उसका पुण्य आपके पुत्र को सौंपने से उसकी जान बच सकती है तो मेरी भी परीक्षा हो जाएगी कि गुरुजी के बताए तरीके से चलने से मुझे यज्ञ करवाने जितना फल मिला भी है या नहीं। तब राजा रानी, मंत्री, संतरी, प्रजा के लोग राजा के पुत्र के कक्ष में पहुंचे। तब संतों ने पूरे विश्वास के साथ हाथ में जल, कुशा और तिल लेकर संकल्प भरा और मन ही मन बोली कि हे ईश्वर, अगर मेरे किए गए व्रत, पूजा, मंत्र जाप का फल कोटि यज्ञ करवाने जितना हो तो मैं अपने 500 यज्ञों का पुण्य राजा के पुत्र को सौंपना चाहती हूँ और 500 यज्ञों का पुण्य अपने परलोक के लिए संचित रखना चाहती हूँ। ऐसा संकल्प भर कर उसने जल छोड़ दिया। जैसे ही जल छोड़ा तो राजा का पुत्र आंखें मलता हुआ, अंगड़ाई लेता हुआ उठकर खड़ा हो गया। वहां खड़े राजा रानी, मंत्री, संतरी, प्रजा के गणमान्य लोग आश्चर्यचकित रह गए। राजा रानी संतों के चरणों में गिर पड़े और बोले कि हे कल्याणी, तुम बताओ अब तुम्हें क्या चाहिए? हीरे मोती सोने चांदी तुम्हारे वजन जितने तोल कर दे दूं, जमीन जायदाद तुम्हारे नाम कर दूं, तुम्हें एक सहस्त्र गायें दान में दे दूं। हे देवी, बताओ तुम्हें क्या चाहिए? अभी राजा रानी की बात खत्म ही हुई थी कि तभी संतों को लेने देवलोक से पुष्पक विमान लेकर देवदूत आ गए। तभी संतों ने अपनी पुरानी देह त्याग कर एक दिव्य देह धारण करके कीमती अलौकिक वस्त्र और आभूषणों से सुसज्जित होकर सभी से पूजनीय वंदनीय होकर देव विमान में बैठकर बैकुंठ में चिरकाल तक आनंद सुख भोगने के लिए चली गई। जब संतो देव विमान में बैठकर जा रही थी तो उसे प्रवचन देने वाले संत महात्मा ने देखा, आश्रम में से गुरुजी ने देखा। संत महात्मा और गुरुजी दोनों के हाथ जुड़ गए। हे विष्णु भगवान, जैसा फल आपने संतों को दिया वैसे हमें भी देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। तुलसी जी की कहानी। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में सात भाइयों की एक बहन रहती थी। सातों भाइयों का विवाह हो चुका था। माता पिता का बहुत साल पहले ही स्वर्गलोक गमन हो चुका था।
सात भाइयों की बहन बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह रोज स्नान आदि करके तुलसा जी को सींचती, दिया बाती करती और भोग लगाती। रोज तुलसा जी की सेवा पूरे तन मन से करती। तब एक दिन सभी भाभियों ने अपनी ननद को ताना मारा कि क्या रोज रोज तुलसा जी की पूजा करती है, अगले घर ब्याह होकर जाएगी तो तुम घर का कोई कामकाज क्यों नहीं सीख लेती, आगे जाकर तो रोटी सब्जी चूल्हा चौका बर्तन कपड़े ही करने हैं। ऐसा कहकर सातों भाभियां ननद के ऊपर हंसने लगी, लेकिन ननद कुछ नहीं बोली। इस तरह समय बीतने लगा। जब ननद विवाह लायक हुई तो भाइयों ने अपनी एको एक लाडली बहन के लिए अच्छा घर वर ढूंढा। तब भाइयों ने अपनी पत्नियों से कहा कि मेरी बहन के लिए दहेज का सारा सामान तुम्हें ही लाना है, कपड़े, गहने, बर्तन इत्यादि। तो सभी ने हामी भर दी। तब सातों भाभियों ने अलग अलग डिब्बों में किसी में तुलसी की पत्तियां डाल दी, किसी में तुलसी की जड़, किसी में तुलसी की मंजरी, तो किसी में तुलसी की टहनियाँ, तो किसी में तुलसी की माला डाल दी। इस तरह दस पंद्रह डिब्बे तैयार कर दिए और अपने अपने पतियों से बोली कि हमने ननद बाई की शादी की पूरी तैयारियां कर ली है, अलग अलग डिब्बों में सभी सामान रख दिए हैं। लेकिन ननद को पूरी सच्चाई मालूम थी। उसने अपने भाइयों को कुछ नहीं कहा, क्योंकि वह अपने भाई भाभी के घर को बसाना चाहती थी, बिगाड़ना नहीं चाहती थी। तब शादी वाला दिन भी आया। भाइयों ने बहन का धूमधाम से विवाह कर दिया और बहन को ढेरों आशीर्वाद देकर विदा कर दिया। बारात दूल्हा दुल्हन के साथ चल दी। पहले के जमाने में बारात पैदल जाया करती थी या फिर ऊँट गाड़ी या बैलगाड़ी में जाती थी, तो जाने में कई दिन लग जाते थे। तब बारात पैदल पैदल चल दी। चलते चलते शाम हो गई तो उन्होंने एक स्थान पर रात्रि विश्राम करने का निश्चय किया। बारातियों को और दूल्हे को बहुत भूख लगी तो ससुर ने सोचा कि समधी के यहाँ से इतने सारे डिब्बे आए हैं तो किसी न किसी में रोटी सब्जी जरूर होगी। जैसे ही ससुर ने एक डिब्बा खोला तो उसमें ढेर सारी मैदा की गरम गरम पुड़ियाँ और आलू की सूखी सब्जी निकली। सभी ने स्वादिष्ट भोजन खाया और रात्रि विश्राम करके सुबह फिर चल दिए। दोपहर तक वे सभी अपने घर पहुंच गए। सभी ने नई बहू की खूब बड़ाई करी। जब बहन ससुराल में पहुंची तो सभी ने उसके दहेज को देखा तो खूब बड़ाई करी। जब ससुराल वालों ने डिब्बे खोल कर के देखे तो किसी में गहने, तो किसी में बर्तन, तो किसी में रुपयों की थैली निकली, तो किसी में चावल, घी, तेल, गुड़, काजू, बादाम निकले। तुलसी के पत्ते, टहनी, बीज, मंजरी, मिट्टी सभी तुलसी माता की कृपा से गहने, कपड़े, बर्तनों और धन में बदल गए। हे तुलसी माता, जैसे आपने सात भाइयों की बहन के ऊपर टूटी वैसे सबके ऊपर टूटना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुकारा भरने वाले के ऊपर। जय हो तुलसी मैया की।
तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। बन तुलसी पूरन तप कियो मैया, शालग राम महापटरानी। जाके मंज मंजरी कोमल मैया, श्रीपति चरण कमल लपटानी। धूप दीप नैवेद्य आरती मैया, पुष्पन की वर्षा बरसानी। छप्पन भोग छतीसो व्यंजन मैया, बिन तुलसी हरि एक न मानी। सामरो सखी माई तेरा यश गावे मैया, भक्तों वर दीजे महारानी। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो।